jharkhand में जमीन घोटाले मामले में ईडी की जांच लगातार तेज है और इसकी रडार पर सूबे के मुखिया मुख्यमंत्री hemant soren भी है। पिछले बार 20 जनवरी को पूछताछ करने के बाद कुछ अधूरे सवाल रह गए हैं, जिसे फिर से ईडी के अधिकारी उन सवालों का जवाब मुख्यमंत्री hemant soren से तलाशने की कोशिश कर रहे हैं। यही वजह है कि लगातार 25 तारीख को एक समन जारी किया गया कि 29 से 31 के बीच में आप समय और जगह बताइए और आपसे पूछताछ करने के लिए ईडी के अधिकारी उस स्थान पर पहुंच जाएंगे। लेकिन मुख्यमंत्री hemant soren की ओर से एक पत्र ईडी को दिया गया और उसमें बताया गया कि वह फिलहाल व्यस्त है, उनका जो शेड्यूल है वो एक महीने के आसपास का है, क्योंकि कई कार्यक्रम है उसमें शिरकत कर रहे हैं, इस वजह से उनके पास फिलहाल समय नहीं है, तो इस कारण वह समय नहीं देंगे। लेकिन देर रात फिर एक पत्र जाने की सूचना जो है वो निकल कर आई है और सीधे तौर पर अगर बात करें कि ईडी के अधिकारियों ने फिर से एक पत्र मुख्यमंत्री hemant soren को लिखा है। हालांकि इसकी कोई आधिकारिक पुष्टि नहीं है, लेकिन सूत्रों के हवाले से यह खबर है कि एक पत्र जो है ईडी दफ्तर से CM आवास गया और मुख्यमंत्री hemant soren को ईडी के अधिकारियों ने कहा है कि आपसे कुछ जरूरी पूछताछ करनी है, कई सवाल है जिसे जांच में जो है वो बाधा आ रही है, यही कारण है कि हम आपसे जल्दी पूछताछ करना चाह रहे हैं। इस वजह से आप 29 से 31 तारीख की जो डेट है, जो तारीख है जनवरी की, उस पर ही आप समय और जगह बताइए। जैसा पिछले पत्र में ईडी की ओर से कहा गया था जब नवा समन जारी किया गया था, तो उसी के बाद जब CM ने जवाब दिया कि व्यस्त है, लेकिन फिर से एक ईडी की ओर से पत्र भेजा गया है। हालांकि अब इसके बाद मुख्यमंत्री hemant soren क्या आगे स्टेप लेंगे, कौन सा कदम बढ़ाएंगे, यह आने वाला वक्त बताएगा। लेकिन फिलहाल जो jharkhand में जमीन घोटाले की जांच चल रही है, जांच काफी आगे बढ़ चुकी है। अब तक दर्जनों लोगों के ईडी जो है गिरफ्तार कर सलाखों के पीछे भेज चुकी है, लेकिन यह जांच लगातार आगे बढ़ रही है और ईडी के पास कई साक्ष्य हैं, कई दस्तावेज है, जिसके आधार पर ही मुख्यमंत्री hemant soren से उनका सवाल का जवाब जानने की कोशिश कर रही है। अगर बात करें कि मुख्यमंत्री hemant soren को कौन सी जमीन मामले में जो है पूछताछ ईडी के अधिकारी कर रहे हैं, बताया जाता है कि बड़गाई अंचल की एक जमीन है 5 से 6 एकड़ और उस जमीन से जुड़े मामले में मुख्यमंत्री hemant soren से ईडी के अधिकारी पूछताछ कर रहे हैं और जांच कर रहे हैं। बता दें कि यह दस्तावेज जब बड़गाई अंचल के सीआई राजस्व कर्मचारी भानु प्रसाद प्रताप के ठिकानों पर ईडी की छापेमारी हुई थी तो उस वक्त उनके ठिकाने से बरामद हुआ था। यह काफी लंबा समय गुजर गया, करीब एक साल होने को है, लेकिन तमाम चीजों की समीक्षा किया और समीक्षा करने के बाद गहनता से जांच हुई, उन तमाम दस्तावेजों की फॉरेंसिक लैब भेजा गया और वहां से जब दस्तावेज की पूरी तरह से पुष्टि हो गई कि दस्तावेज सही है, और जमीन यहाँ की है, बड़गाई अंचल से जुड़ी हुई है। तो उसके बाद ही मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को पहला समन ईडी की ओर से 14 अगस्त 2023 को भेजा गया था। लेकिन इसके बाद मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की ओर से भी पत्र ईडी को दिया गया, फिर सुप्रीम कोर्ट का रुख कर लिया गया। उसके बाद फिर अगर बात करें तो झारखंड हाई कोर्ट का दरवाजा खटखटाया, तो सीधे तौर पर काफी लंबा वक्त निकला और आखिरकार जब आठवां समन CM हेमंत सोरेन को ईडी की ओर से भेजा गया तो मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को कहा गया था कि आपके बताए हुए जगह और समय पर ही और दिन पर हम वहां पहुंचेंगे, आप ही डिसाइड कीजिए कि पूछताछ कहां होगी। तो मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की ओर से 20 जनवरी की डेट जो थी वो निर्धारित की गई और ईडी को पत्र लिखकर बताया गया कि आप मुख्यमंत्री आवास में 20 जनवरी को पूछताछ के लिए पहुंच सकते हैं, वह मौजूद रहेंगे। 20 जनवरी को करीब सात घंटे से अधिक पूछताछ चली थी। ईडी के अधिकारी एक बजे के दोपहर जो है वो मुख्यमंत्री आवास पहुंच गए थे और मुख्यमंत्री आवास में पहुंचने के बाद दो से ढाई बजे के बाद पूछताछ का सिलसिला जो था वो शुरू हुआ और यह पूछताछ करीब साढ़े आठ बजे रात तक चली थी। तो एक लंबी जो सवालों की फहरिस्त ईडी के अधिकारी लेकर गए थे, लंबा दस्तावेज था, कई फाइलें लेकर गए थे और जिनका जवाब मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से खोज रहे थे। तो उस कम समय था सात से आठ घंटे का, तो उन तमाम जो उस वो उस निर्धारित समय में CM हेमंत सोरेन से तमाम सवालों का जवाब जो है ईडी के अधिकारी नहीं कर पाए थे, पूछताछ जो थी वो अधूरी रह गई थी। उसके बाद से ही कयास लगाए जा रहे थे कि CM हेमंत सोरेन को फिर से एक बार ईडी का समन हो सकता है और उस समन पर जो आगे की पूछताछ है, जो जांच की प्रक्रिया है, उसे आगे बढ़ाने की कोशिश जो ईडी कर रही है तो उस दिशा में आगे बढ़ेगी और फिर से समन होगा। और वैसे ही अगर बात कर ले तो 26 जनवरी की देर रात एक खबर निकलकर सामने आई कि मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को एक पत्र फिर से ईडी के अधिकारियों ने भेज दिया है और फिलहाल अब देखना होगा कि आखिर इस पत्र पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन क्या कुछ निर्णय लेते हैं। अगर बात कर ले कि एक तरफ तो ईडी की कार्रवाई चल रही है तो दूसरी ओर झारखंड की जो सत्ता में काबिज है झामुमो, तो झामुमो के कार्यकर्ता सड़क पर उतरे हुए ईडी और सीबीआई के खिलाफ सीधे तौर पर आरोप लगा रहे हैं कि एक आदिवासी मुख्यमंत्री है और आदिवासी मुख्यमंत्री होने का जो सजा है वो इन्हें दिया जा रहा है, परेशान करने की कोशिश केंद्रीय जांच एजेंसी कर रही है और यह सब हो रहा है भाजपा के निशाने पर जो केंद्र की सत्ता में काबिज है। तो फिलहाल जिस तरह के हालात है, अगर इससे पहले शुरुआत की बात कर ले तो जब 20 तारीख को पूछताछ होनी थी तो उसके एक दिन पहले ही संथाल परगना जो मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन का गृह इलाका है, बरहेट से विधानसभा का चुनाव लड़ते हैं, तो वहां पर काफी आक्रोश झामुमो के कार्यकर्ता और नेताओं में देखा गया था। तमाम दुकानें बंद की गई थी, सड़क को बंद कर दिया गया था। और उसके बाद जब नवा समन फिर भेजा गया तो अगर बात कर ले संथाल के ही दुमका की, तो दुमका जो जिला है, दुमका में पूरी तरह से आज दुकानें बंद है, तमाम झामुमो के कार्यकर्ता सड़क पर उतरे हुए हैं और लगातार प्रोटेस्ट कर रहे हैं और एक ही नारा लगा रहे हैं कि केंद्र सरकार जब जनता किसके द्वारा चुनी गई वोट के द्वारा हार जाती है तो वह पिछले दरवाजे से घुसने की कोशिश करती है। कभी राजभवन का लिफाफा खोलने की अफवाह उड़ाई जाती है कि मुख्यमंत्री की सदस्यता चली गई है, तो कभी ईडी और सीबीआई को पीछे लगा दी जाती है। लेकिन सीधे तौर पर अगर देखें तो आने वाले दिनों में जो टकराहट है वो और बढ़ेगी, क्योंकि जब 20 जनवरी को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से पूछताछ हो रही थी तो उसी बीच सीआरपीएफ के करीब 11 बसों में सवार जवान CM आवास के पास पहुंचे और ठीक इसके दूसरे दिन सीआरपीएफ के आईजी और कमांडेंट समेत अज्ञात जवानों पर एफआईआर किया गया और आरोप लगा कि ये जो है मुख्यमंत्री आवास में घुसने की कोशिश कर रहे थे और कहीं ना कहीं जो धारा 144 लागू था, निषेधाज्ञा वहां पर लागू थी, तो उसका उल्लंघन किया है। बिना किसी को डिप्टी जो मजिस्ट्रेट है उन्हें भी सूचना नहीं दी गई, ना ही किसी अधिकारी को, और ऐसे में वहां पर हालात बिगाड़ने की कोशिश सीआरपीएफ की ओर से की जा रही थी। और इसके ठीक बाद में अगर बात करें तो झामुमो की ओर से प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई, विज्ञप्ति जारी किया गया था और उस विज्ञप्ति में जिक्र किया था कि मुख्यमंत्री आवास पास पहुंचकर सीआरपीएफ के जवान झामुमो के कार्यकर्ताओं से उलझना चाह रहे थे और राज्य में जब विधि व्यवस्था बिगड़ती तो सीधे तौर पर राष्ट्रपति शासन लगाने की तैयारी थी। लेकिन झामुमो कार्यकर्ता जो है वो संयम का परिचय दिया था और इस दौरान फिर रांची के वरीय जो पुलिस अधिकारी है उनके साथ वार्ता हुई और बाद में फिर सीआरपीएफ के जवान हटाए गए थे। लेकिन इन तमाम चीज़ों को अगर मिलाकर हम देखें तो सीधे तौर पर है कि कड़वाहट केंद्र और राज्य के बीच बनी हुई है। The News Post इससे जुड़ी अपडेट जो है तमाम हम आप तक पहुंचाते रहेंगे। आप बने रहें The News Post के साथ। अगर आप हमें फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को लाइक करें, यूट्यूब पर है तो यूट्यूब को सब्सक्राइब करें और पल पल अपडेट पाने के लिए thenewspost.in को लॉगिन करें। और अगर आप हर पल अपडेट रहना चाहते हैं तो प्ले स्टोर और ऐप स्टोर से आप thenewspost.in का मोबाइल एप्लीकेशन भी डाउनलोड कर सकते हैं। नमस्कार।